तो क्वेश्चन ये है कि हम अपने लो एंड पीसी में अगर HD videos प्ले कर सकते हैं तो हम अपने लो एंड पीसी में HD video games क्यों नहीं खेल सकते? हाई रेजोल्यूशन के वीडियो गेम्स और जो लेटेस्ट टाइटल्स है वो क्यों नहीं खेल सकते? दोनों ही चीजें ग्राफिक्स हैं, दोनों ही चीजें HD में चल रही हैं, तो फिर ऐसा क्यों होता है? ये सवाल है। मतलब लोगों के बीच में ये क्वेश्चन है और ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिनको आंसर नहीं पता होगा। ऐसा होता है कि अगर कोई एक इंसान क्वेश्चन करता है ना, तो मैं ये अज्यूम करके चलता हूं कि वैसे और बहुत लोग होंगे, तो इसीलिए मैं एक वीडियो बनाता हूं जो इंटरेस्टिंग टॉपिक लगता है। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इससे आपको समझने को मिलेगा कि एक वीडियो गेम कैसे काम करता है और एक वीडियो आपके कंप्यूटर में कैसे प्ले होती है। सबसे पहले बात करते हैं लो एंड पीसी की। अब इसकी क्या डेफिनेशन है? इसकी कोई डेफिनेशन नहीं है फिक्स। ऐसा कोई भी कंप्यूटर जो उस वक्त के हिसाब से थोड़ा सा पीछे रह गया है, वक्त के हिसाब से मतलब एक कंप्यूटर हो सकता है 2004 2003 में निकला हो, जो उस जमाने में बहुत फास्ट माना जाता हो, लेकिन अभी के वक्त में उस कंप्यूटर अगर आप देखेंगे तो वो बहुत लो एंड और बहुत आउटडेटेड और पुराना कंप्यूटर है। ऐसे कंप्यूटर में आप HD videos प्ले कर सकते हैं, जैसे 1080p की वीडियो है तो वो प्ले हो जाएगी, 720p की भी हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, HD videos प्ले हो जाएंगी। लेकिन अगर उस कंप्यूटर में आप आज के लेटेस्ट टाइटल जैसे कि GTA 5, Assassin's Creed और बहुत सारे जो 2010 के भी अगर गेम अगर आप चलाना चाहो तो वो नहीं चलेंगे, दोनों ही HD है। सबसे पहले समझते हैं कि एक वीडियो कैसे प्ले होती है। अब जो एक वीडियो होती है वो फिक्स है, कोई डायनेमिक नेचर की नहीं होती है। अगर आपने कोई वीडियो डाउनलोड की है और अगर आप कोई वीडियो प्ले कर रहे हैं तो प्रोसेसर के पास यही टास्क जाता है कि भाई उस वीडियो को एज it is play करना है। वो वीडियो से, वो वीडियो प्री रिकॉर्डेड है, वो पहले से बनी हुई है, आप उस पर कुछ भी ऐड नहीं कर रहे हो। जैसे अगर कोई फिल्म आपने डाउनलोड की है और आप उसे प्ले कर रहे हो तो वो फिल्म ऐसे ही प्ले होगी, उसमें कुछ बदलेगा नहीं। प्रोसेसर का सिर्फ वहां पर वो काम हो रहा है कि वो उस वीडियो को बस प्ले करे एज it is, कुछ भी इनपुट आपकी तरफ से नहीं जा रहा है, कोई अलग प्रोसेसिंग नहीं हो रही है, सिर्फ उतनी ही प्रोसेसिंग, प्रोसेसिंग हो रही है जितनी उस वीडियो को प्ले करने के लिए चाहिए। तो ये बहुत सिंपल सा टास्क है, इसमें ज्यादा प्रोसेसिंग पावर की जरूरत नहीं है और ना ही ज्यादा ग्राफिक्स की रिक्वायरमेंट है। दूसरी जगह पर देखते हैं कि जब एक वीडियो गेम आप प्ले करते हो तो आपको क्या करना पड़ता है। जब आप वीडियो गेम प्ले करते हो तो वो डायनेमिक नेचर का है, आप वीडियो गेम में उस कैरेक्टर को या वीडियो गेम को इनपुट देकर कंट्रोल कर रहे हो, तो ग्राफिक्स तो जनरेट हो रहे हैं, प्रोसेसिंग भी हो रही है। अब ऐसा नहीं है कि एक वीडियो गेम एक ही जैसा प्ले होगा, नहीं, एक वीडियो गेम में एक कैरेक्टर थोड़ा लेफ्ट जाके चल सकता है, थोड़ा राइट चल सकता है, मतलब अलग-अलग कुछ भी हो सकता है, इसमें अलग-अलग वेरिएशन हो सकती है। तो प्रोसेसर के ऊपर ज्यादा जो-, जोर जा रहा है, ज्यादा जोर जा रहा है। अब प्रोसेसर तो वही प्रोसेस करेगा ना जब आप उसे इनपुट दे रहे हो। जैसे आप जीटीए का एग्जांपल ले लो, तो जीटीए में जो कैरेक्टर चल रहा है आप उसे कार पकड़वा रहे हो, फिर, अ, जंप करा रहे हो, फिर इधर भगवा रहे हो, लोगों की पिटाई कर रहे हो, है ना।
तो वो रियल टाइम उसी वक्त वो चीज़ें ग्राफिक्स प्रोसेस हो रही है, पूरी प्रोसेसर प्रोसेसिंग चल रही है। अगर आपके पास ग्राफिक कार्ड है तो उसमें, या आपके पास प्रोसेसर है तो उसमें, और नॉर्मली दोनों में ही चलती है, क्योंकि गेम को चलाने के लिए दोनों की ज़रूरत होती है। एक प्रोसेसर की भी ज़रूरत होती है और आपकी एक GPU separate dedicated graphics card की भी ज़रूरत होती है। दोनों ही साथ साथ मिलकर काम कर रहे होते हैं। गेम्स में ऐसे बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं जिसमें आपके सीपीयू की प्रोसेसिंग की ज़रूरत पड़ती है। इसीलिए जब आपने देखा होगा, जब आप हाई एंड के गेम्स खेलते हैं तो उसमें रिक्वायरमेंट में लिखा होता है कि कम से कम आई फाइव प्रोसेसर चाहिए और एनवीडिया का ये वाला ग्राफिक्स कार्ड चाहिए। वहाँ ये तो नहीं लिखा होता कि सिर्फ एक एनवीडिया का ग्राफिक्स कार्ड चाहिए, सीपीयू कोई भी चल जाएगा। नॉर्मली ऐसा नहीं होता, क्योंकि सीपीयू की रिक्वायरमेंट भी है और जो एकदम हाई एंड ग्राफिक्स को जो प्रोसेस करने के लिए होता है उसके लिए सेपरेट एक प्रोसेसिंग यूनिट दी जाती है, जिसे जीपीयू या डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड या ग्राफिक कार्ड या कुछ भी बोल सकते हो आप, जो बोलते हो। <laughs> हमारे हमें बोलते थे ग्राफिक बंटा, कुछ भी बोलते हैं लोग। तो इसीलिए ज़्यादा प्रोसेसिंग पावर लगती है, क्योंकि वहाँ पर रियल टाइम प्रोसेसिंग हो रही है, डायनामिक नेचर है, आप कैसे भी कंट्रोल कर सकते हो, डबल प्रोसेसिंग हो रही है, गेम की प्रोसेसिंग सीपीयू में भी हो रही है एंड आपके ग्राफिक्स कार्ड भी हो रही है। अगर आपके कंप्यूटर पे ग्राफिक्स कार्ड नहीं है, इंटेल ग्राफिक्स मीडिया एक्सेलरेटर है, तो भाई सारी प्रोसेसिंग आपका सीपीयू कर रहा है। हालांकि वो कुछ एलोकेट कर देता है अलग कुछ मेमोरी आपके ग्राफिक्स के लिए, लेकिन जो भी जोर पड़ रहा है वो पूरा प्रोसेसर पे पड़ रहा है। इसीलिए जो आपका लो एंड पीसी है वो HD Games को प्रोसेस नहीं कर पाता, क्योंकि यहाँ बात सिर्फ ग्राफिक्स प्रोसेस करने के लिए, उनको ग्राफिक्स चलाने की नहीं है, उनको प्रोसेस करने की, अंदर के जो इंजन चल रहे हैं, अंदर की जो गेम के फाइल्स लोड हो रही हैं, वो बहुत हैवी टास्क हो जाता है। जबकि जो वीडियो प्ले करने में वो इतना हैवी टास्क नहीं है। वहाँ पर वीडियो को एज इट इज़ प्ले करना है, लेकिन गेम को एज इट इज़ प्ले नहीं करना। उसमें दस तरह की प्रोसेसिंग हो रही है, लेवल्स आ रहे हैं, ग्राफिक्स जनरेट हो रहा है, और वो जो ग्राफिक्स जनरेट हो रहा है वो उस बेसिस पर हो रहा है कि आप कौन सी प्लेस पर जा रहे हो, क्या इनपुट दे रहे हो, आपके इनपुट के हिसाब से चीज़ें चेंज हो रही हैं, इंटरैक्टिव चीज़ें हो रही हैं। इसीलिए आप अपने लो एंड पीसी में HD Videos देख सकते हैं, लेकिन अभी लेटेस्ट टाइटल्स जो हैं गेम्स वो आप नहीं खेल सकते। आई होप आपको आंसर मिल गया होगा। अगर आपको लेटेस्ट गेम्स खेलने हैं तो आपको लेटेस्ट हार्डवेयर की ज़रूरत होगी, पुराने हार्डवेयर से काम नहीं चलेगा। वीडियो प्ले करना बहुत ईजी है, लेकिन गेम्स प्ले करना एक अलग ही चीज़ हो जाती है। आई होप आप समझ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल HacKING COURSES हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। आप एक इथिकल हैकर बन सकते हो, मौका है, हिंदी लैंग्वेज में बहुत आसान है। चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, क्योंकि ये यूट्यूब पर बहुत ऐसे चुनिंदा चैनल्स में से है जहां पर सिर्फ हम टेक्नोलॉजी की बात करते हैं और इसके अलावा और कुछ बात नहीं करते। और बहुत रेयर चैनल है मेरा, मैं खुद बोल रहा हूँ, दैट मीन्स सच में रेयर है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, और मुझे चाहें तो आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much and good bye.